दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, Jharkhand के सभी विद्यालयों में अब होगा बिना टीसी अगली कक्षा में नामांकन। बड़ी खबर है, Jharkhand के सभी स्कूलों में अब नामांकन के लिए बिना ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट ही हो सकेगा। शिक्षा परियोजना ने इससे संबंधित आदेश सभी जिलों की कक्षा एक, छठी, नौवीं और ग्यारहवीं के लिए जारी कर दिया है। नए नियमों के अनुसार सभी जिलों को बच्चों की आयु के अनुसार ही दाखिला लेने को कहा गया है। कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को बोर्ड का रिजल्ट जारी होने के बाद प्रमाण पत्र जमा करना होगा। Jharkhand में एक जुलाई से नया शैक्षणिक सत्र शुरू होगा। नए सत्र में बच्चों के नामांकन को लेकर दिशा निर्देश दिया गया है। बड़ी खबर है, Jharkhand में सब्सिडी खत्म होते ही बढ़ी बिजली का बिल। बढ़ती महंगाई के बावजूद बिजली उपभोक्ताओं के लिए बढ़े हुए बिजली बिल ने मुश्किलें पैदा कर दी हैं। भीषण गर्मी से निजात के लिए उपभोक्ताओं ने काफ़ी बिजली के उपकरणों का प्रयोग किया, लेकिन जब मई माह का बिजली बिल आना शुरू हुआ तो सबके होश उड़ गए। यह समस्या बिजली की नई दर लागू होने के बाद हुई है, क्योंकि 400 यूनिट से ऊपर बिजली खपत करने वालों को सब्सिडी का लाभ नहीं मिल रहा है। यह आदेश अप्रैल 2022 से प्रभावी हो गया है। यदि उपभोक्ताओं ने 401 यूनिट भी बिजली खपत की है तो उन्हें छः दशमलव दो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से भुगतान करना पड़ रहा है। 400 यूनिट की खपत करने वाले शहरी उपभोक्ताओं को साढ़े तीन रुपये से चार रुपये बीस पैसे प्रति यूनिट की दर से भुगतान करना पड़ रहा है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को सरकार देगी टैब। Jharkhand के सरकारी प्राइमरी स्कूलों के अट्ठाईस हजार नौ सौ पैंतालीस शिक्षकों को सरकार टैब देने की घोषणा की है। यह टैब टीचर रिसोर्सेज पैकेज से दिया जाएगा। Jharkhand स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्कूलों को चिन्हित कर लिया है। टैब खरीदने के लिए लगभग 28 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जिसमें राज्य सरकार द्वारा 40 फीसदी राशि का भुगतान किया जाएगा। वहीं केंद्र सरकार 60 फीसदी खर्च का वहन करेगी। बता दें कि इससे पहले भी सरकारी विद्यालयों के शिक्षकों को टैब दिया गया था। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के कार्यकाल में शिक्षकों को टैब दिया गया था, जिससे शिक्षक अपनी दैनिक उपस्थिति बनाने और संबंधित कार्य करते थे। बड़ी खबर है, Jharkhand के कुछ इलाकों में दो दिनों में भारी बारिश के आसार। Jharkhand में बुधवार गुरुवार को उत्तरी व समीप जी हाँ उत्तरी व समीप के मध्य भाग में कुछ इलाकों पर भारी बारिश होगी। मौसम केंद्र ने इसको लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं दो दिनों में Jharkhand में कुछ जगहों पर बादल गरजने और वज्रपात को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिकों के अनुसार अभी पूर्व से पश्चिम भाग में टर्फ लाइन बना हुआ है, जो Jharkhand से होकर गुजर रहा है। बताया गया है कि टर्फ लाइन के प्रभाव से बंगाल की खाड़ी से नम हवा का बहाव हो रहा है।
मंगलवार को देर रात तक नम हवा के प्रभाव से Jharkhand के कुछ इलाक जी हाँ इलाकों में बरसने वाले बादलों का समूह मौजूद था। बताया गया है कि इसी के प्रभाव से बुधवार और गुरुवार को संताल परगना समेत पश्चिम बंगाल की सीमा से सटे पूर्व इलाके एवं समीप के मध्य भागों में कुछ जगहों पर भारी बारिश के आसार हैं। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। देश भर में लागू हुआ राशन कार्ड का नया राशन कार्ड के तहत खाद्यान्न लेने वालों के लिए राहत भरी खबर है। एक और सरकार ने फ्री राशन की अवधि सितंबर तक के लिए बढ़ा दी है, वहीं दूसरी ओर मोदी सरकार की महत्वाकांक्षी one nation one ration card योजना पूरे देश में लागू हो गई। बीते 21 जून को असम से इसका शुभारंभ हुआ। इसके बाद सभी दुकानों पर ऑनलाइन इलेक्ट्रिक जी हाँ इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस डिवाइस को अनिवार्य कर दिया गया है। सबसे खास बात यह है कि सरकार के इस फैसले का अब असर भी दिख रहा है। दरअसल राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत लाभार्थियों को सही मात्रा में खाद्यान्न उपलब्ध हो, इसके लिए केंद्र सरकार ने राशन की दुकानों पर इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल उपकरणों को इलेक्ट्रॉनिक तराजू के साथ जोड़ने जाने के लिए खाद्य सुरक्षा कानून नियमों में संशोधन किया है। अब देश में उचित दर वाली सभी दुकानों को online electronic point of sale यानी पीओएस डिवाइस से जोड़ दिया गया है। यानी अब राशन तौल में गड़बड़ी की गुंजाइश ही नहीं बची है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के लाभार्थी को किसी भी सूरत में कम राशन न मिले, इसके लिए राशन डीलरों को हाइब्रिड मॉडल की पॉइंट ऑफ सेल मशीनें दी गई हैं। ये मशीनें ऑनलाइन मोड के साथ ही नेटवर्क न रहने पर ऑफलाइन भी काम करेगी। अब लाभार्थी अपने डिजिटल राशन कार्ड के इस्तेमाल से देश में किसी भी उचित दर की दुकान से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत पारदर्शी तरीके से राशन उठा सकेंगे। बड़ी खबर है, Jharkhand में बीते 24 घंटे में मिले तिरपन नए कोरोना मरीज। Jharkhand में कोरोना की रफ्तार एक बार फिर तेज हो गई है। हर दिन संक्रमित मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है। Jharkhand में पिछले 24 घंटे में तिरपन नए संक्रमित मरीज मिले हैं। हालाँकि राहत भरी खबर यह है कि इस दौरान 31 मरीज रिकवर भी हुए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आंकड़ों को माने तो Jharkhand में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर दो सौ उन्यासी हो गई है हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में राजधानी Ranchi में कोरोना के सबसे अधिक मरीज पाए गए। यहाँ संक्रमित मरीजों की संख्या 133 हो गई। बोकारो में कोरोना के पाँच, चतरा में एक, देवघर में साठ, dhanbad में चार, पूर्वी सिंहभूम में चौवालीस, गढ़वा में एक, गोड्डा में एक, गुमला में तीन, हजारीबाग में सत्रह, जामताड़ा में एक, खूंटी में एक, कोडरमा में तीन, पलामू में तीन, रामगढ़ में एक, Ranchi में एक सौ तैंतीस और पश्चिमी सिंहभूम में एक एक्टिव मरीज हैं।
बड़ी खबर है, Jharkhand में जल्द ही दूध उत्पादन का हब बनेगा साहिबगंज। Jharkhand के साहिबगंज जिले को भी दूध उत्पादन का हब बनाने की तैयारी चल रही है। इसके बन जाने से संताल परगना में भी दूध उत्पादन को रफ्तार मिलेगी। मूल रूप से साहिबगंज जिला खनिज संपदा से भरा हुआ है। इसे दूध उत्पादन का हब बनाने के तहत अगले सप्ताह जिले के महादेवगंज क्षेत्र में पचास हजार लीटर क्षमता वाला डेयरी प्लांट का शुभारंभ किया जाएगा। बड़ी खबर है, उपराष्ट्रपति चुनाव का भी बजा बिगुल, 6 अगस्त को होगा मतदान। राष्ट्रपति चुनाव के बाद अब उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए भी बिगुल बज चुका है। चुनाव आयोग ने बुधवार को उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए तारीखों का ऐलान कर दिया है। उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए 6 अगस्त 2022 को वोट डाले जाएंगे और उसी दिन परिणाम भी आ जाएंगे। मौजूदा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का कार्यकाल 11 अगस्त को खत्म हो रहा है। उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए 5 जुलाई को नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। वहीं नॉमिनेशन की अंतिम तिथि 19 जुलाई 2022 होगी। इसके बाद 20 जुलाई को उम्मीदवारों की स्क्रूटनी की जाएगी। वहीं उम्मीदवारी वापस लेने की आखिरी तारीख 22 जुलाई होगी। राष्ट्रपति चुनाव के लिए अगर मतदान की जरूरत पड़ती है तो उसके लिए 6 अगस्त को वोट डाले जाएंगे। मतदान का समय सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक होगा। बड़ी खबर है, देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या में फिर बड़ी उछाल, 24 घंटे में 14,506 नए मामले। देश में कोरोना वायरस का कहर बढ़ता जा रहा है। देश में एक बार फिर कोरोना संक्रमितों की संख्या में उछाल देखने को मिला है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 14,506 नए मामले सामने आए और 30 लोगों की मौत हो गई। इसके साथ ही देश में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या निन्यानबे हज़ार छः सौ दो हो गई है। साथ ही दैनिक पॉजिटिविटी दर बढ़कर तीन दशमलव तीन पाँच फीसदी हो गई है। खबरों को माने तो अब तक कुल चार करोड़ चौंतीस लाख तैंतीस हजार तीन सौ पैंतालीस मामले कोरोना के सामने आ चुके हैं। कोरोना से कुल चार करोड़ अट्ठाईस लाख आठ हज़ार छः सौ छियासठ लोग रिकवर हो चुके हैं। साथ ही पाँच लाख पच्चीस हज़ार सतहत्तर लोगों की कोरोना से मौत भी हो चुकी है। इसके साथ ही देश में कोरोना वैक्सीन की एक सौ संतानवे दशमलव तीन पाँच करोड़ से अधिक खुराक लगाई जा चुकी है। एक सौ एक दशमलव छः दो करोड़ से अधिक लोगों की पहली डोज दी जा चुकी है, जबकि इक्यानबे दशमलव तीन पाँच करोड़ से अधिक दूसरी खुराक लगाई जा चुकी है।
बड़ी खबर है, एक जुलाई से सप्ताह में केवल चार दिन करना होगा काम, पचास प्रतिशत घट जाएगी टेक होम सैलरी। केंद्र सरकार एक जुलाई से कई नियमों में बदलाव करने वाली है, जिसमें एक लेबर कानून भी है। दरअसल मोदी सरकार लंबे समय से देश में नया श्रम कानून लागू करने के लिए प्रयासरत है, लेकिन अब तक ये कानून लागू नहीं हो पाया है। वहीं अब ऐसा माना जा रहा है कि मोदी सरकार एक जुलाई से नया श्रम कानून लागू कर सकती है। ऐसे में अगर आप किसी कंपनी में कर्मचारी हैं तो आपको जानना जरूरी है। नए श्रम कानून के लागू होने के बाद कर्मचारियों की टेक होम सैलरी भी घट जाएगी, हालांकि पीएफ में योगदान बढ़ जाएगा। नई श्रम संहिता में भत्तों को 50 फीसदी तक ही सीमित रखा गया है। इससे कर्मचारियों के कुल वेतन का 50 फीसदी मूल वेतन हो जाएगा, मतलब बेसिक पे और पीएफ के कैलकुलेशन में बदलाव आएंगे। अगर नया श्रम कानून लागू हुआ तो अगले वित्त वर्ष से कर्मचारियों को सप्ताह में पाँच के बजाय चार दिन ही काम करना पड़ेगा। हालांकि इसके बदले में उन्हें प्रतिदिन बारह घंटे काम करना होगा। श्रम मंत्रालय ने यह स्पष्ट किया है कि नए कानून लागू होने के बाद सप्ताह में 48 घंटे के काम का प्रावधान जारी रहेगा।